दोस्तों, बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के इस अंक में हम आप आज आपके साथ परिवार के शैक्षिक दायित्व के बारे में डिस्कस करेंगे कि परिवार के कौन-कौन से शैक्षिक दायित्व हैं जो बालक पर निर्भर करेंगे। परिवार के शैक्षिक कर्तव्यों को हम निम्नलिखित रूप से व्यक्त, अभिव्यक्त कर सकते हैं, जैसे नंबर एक, बालक के व्यक्तित्व का सर्वांगीण विकास करना, ये परिवार का काम है। बालक को स्वच्छता एवं सफाई का प्रशिक्षण देना कि बालक किस प्रकार से अपनी स्वच्छता बनाए रखे, सफाई और उसका प्रशिक्षण कौन देता है? परिवार ही देता है। आगे, बालक की रुचियों को समझना, वो किस किस, किन किन चीजों में रुचि लेता है तथा उनके विकास के उचित अवसर प्रदान करना। बालक के अंदर अच्छी आदतों का विकास करना, बालक में आत्मविश्वास उत्पन्न करना, उसका मोरल डाउन नहीं करना, उसका आत्मविश्वास मतलब वह कमजोर नहीं है ऐसा उसको महसूस नहीं होने देना है, वह एक मजबूत और अच्छा व्यक्तित्व वाला बने, इसके लिए उसके आत्मविश्वास में निरंतर वृद्धि करती रहनी है। लड़ाई झगड़ा करते हैं घर में माता पिता तो बालकों में यह इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स आ जाता है और वह अपने आप को कमजोर महसूस करना चालू कर देता है। परंतु बालक का समाजीकरण करने हेतु परिवार को कुछ अलग प्रकार के दायित्वों का निर्वाह करना होता है। समाजीकरण हेतु यह आवश्यक होता है कि बालक के व्यक्तित्व का सामाजिक पक्ष पूर्णतः विकसित होना चाहिए एवं उसका आचरण सामाजिक मूल्यों एवं मान्यताओं के ऊपर आधारित होना चाहिए। समाजीकरण में परिवार की क्या भूमिका होनी चाहिए, इसका उल्लेख हम नीचे देख लेते हैं कि क्या भूमिका है। परिवार एक समाजीकरण की संस्था के रूप में है। संस्था मतलब इंस्टीट्यूशन है। परिवार का वातावरण सौहार्दपूर्ण होना चाहिए। परिवार का वातावरण सौहार्दपूर्ण होना चाहिए। The environment of the family should be affectional. यदि परिवार में प्रेम, सहयोग, सहानुभूति का वातावरण पाया जाता है तो बालक जाने अनजाने में इन गुणों को समझता है तथा इन्हें अपने व्यक्तित्व को ढालने का प्रयास करता, व्यक्तित्व में ढालने का प्रयास करता है। यदि माता-पिता का परस्पर व्यवहार तथा बच्चों के प्रति व्यवहार अच्छा होगा तो बच्चे इसी प्रकार के व्यवहार को अपने भाई बहनों तथा परिवार के अन्य सदस्यों के प्रति अभिव्यक्त करेंगे। पहला कारण ये हो जाता है, एक इंस्टीट्यूशन का काम है परिवार। दूसरा, परिवार का वातावरण सामाजिक होना चाहिए। The environment of the family should be social. प्रसिद्ध विचारक विलार्ड का विचार है कि परिवार प्रारंभिक सामाजिक संस्था है जिसमें से अन्य संस्थाओं का विकास हुआ है। हम परिवार को लघु समाज की संज्ञा दे देते हैं और या दे सकते हैं, अर्थात जो मूल्य, परंपराएं एवं आदर्श बृहद समाज के होते हैं, उनके प्रशिक्षण का अवसर पारिवारिक वातावरण में होना चाहिए। उनके प्रशिक्षण का अवसर किसमें होना चाहिए? पारिवारिक वातावरण में होना चाहिए। परिवार में एक तो एक और तो बालक अपने माता पिता, भाई बहन एवं अन्य सदस्यों के प्रति आदर व सम्मान भाव को अभिव्यक्त करता है। इसके साथ ही साथ वह स्वयं भी अन्य व्यक्तियों के घर जाता है, अर्थात वह सामाजिक संबंध स्थापित करते हैं, हुए सामाजिक अंतःक्रिया के अवसर प्राप्त करता है कि दूसरों से मिलजुल के वो अपने अंदर भी वह भावनाएँ उत्पन्न होती है सहयोग की, ताकि वह अपने व्यक्तित्व के सामाजिक पक्ष को विकसित कर सके या विकसित करता है। तीसरा कारण क्या होता है? तीसरा कारण यह है कि परिवार में नैतिक मूल्यों का महत्वपूर्ण स्थान होना चाहिए। नैतिक मूल्य होने चाहिए, अनैतिक परिवार नहीं होना चाहिए। Important place to moral values in a family, उनके मोरल्स डाउन नहीं होने चाहिए। मतलब कोई एक मोरल्स डाउन मतलब उसमें कोई विचार नहीं, कोई अनुशासन नहीं उस घर में। परिवार ही वह प्रारंभिक संस्था है जहाँ बालक नैतिक मूल्यों की जानकारी प्राप्त करता है। यह जानकारी दो रूपों में प्राप्त कर सकता है, प्रथम सैद्धांतिक रूप से व द्वितीय व्यवहारिक रूप से। सैद्धांतिक रूप में तो परिवार के सदस्यों के द्वारा बालक को बालक को क्या सिखाया जाता है दोस्तों? बालक को नैतिकता की बातों को ज्ञान कराया जाता है। नैतिकता की बातों को ज्ञान कराया जाता है। व्यवहारिक रूप का परिपालन दो रूपों में किया जा सकता है। पहला, परिवार के सदस्यों का स्वयं का आचरण। अब वह अपने माता पिता का आचरण देखता है और अपने परिवार के और बड़े बुजुर्गों का आचरण देखता है कि उनमें नैतिकता है या नहीं है। नैतिकता के मूल्यों पर आधारित होना चाहिए, यदि नहीं है तो उनका अनुकरण करके बालक सही दिशा में नहीं जाएगा, और यदि उनका नैतिक मूल्य अच्छे हैं तो उनकी सही दिशा में उन्मुख हो जाता है बालक और अच्छे अपने विचार सही ले आता है। दूसरा है, परिवार के सदस्यों द्वारा बालक का आचरण सामाजिक मूल्यों पर आधारित करने का प्रयास किया जाना चाहिए। और चौथा कारण क्या है परिवार का? परिवार में सांस्कृतिक मूल्यों का आदर होना चाहिए। अब सांस्कृतिक मूल्य कौन से? एकदम रूढ़िगत सांस्कृतिक मूल्य नहीं, जिससे बालक अपने अंदर एक परिवर्तनशील प्रक्रिया जो कि वर्तमान में चलने वाली हो वह अपने अंदर लेके आए, तो वह सांस्कृतिक मूल्य परिवार में होने चाहिए। वैज्ञानिक दृष्टिकोण होना चाहिए, तर्कशील होना चाहिए, अंधा अंधानुकरण वाला नहीं होना चाहिए। समाज में परिवार भी एक रूढ़िगत परंपराओं को धारण करने वाला नहीं होना चाहिए, जो वर्तमान में चल रही उन चीजों को लेकर आगे बढ़ने वाला होना चाहिए। समाजीकरण के लिए भी यह भी आवश्यक है कि हम देश की संस्कृति को समझें तथा उसके प्रति आदर भाव व्यक्त करें। परिवार की इसके प्रति महत्वपूर्ण जिम्मेदारी है। इस जिम्मेदारी का निर्वाह परिवार को तीन रूपों में करना होता है। पहला, परिवार अपनी निजी संस्कृति का ज्ञान बच्चों को कराए।
दूसरा, अपने समुदाय की संस्कृत संस्कृति का जानकारी देना। तीसरा, अपने समाज की संस्कृति का ज्ञान कराना। वातावरण, परिवार का वातावरण ही सांस्कृतिक होना चाहिए ताकि व्यक्तित्व उसका पालन करते हुए अपने व्यक्तित्व के सांस्कृतिक पक्ष का समुचित विकास कर सके। अब सांस्कृतिक पक्ष का समुचित विकास कैसे? वही दृष्टिकोण, जैसे सबसे पहले नोइंग, जानना है, फिर उसको छानना है और फिर उसके बाद में उसको मानना है। आँख मूंद कर किसी भी चीज को नहीं मान लेना है। यही सांस्कृतिक के सच्चे पहलू को बालकों को सिखाया जाना चाहिए। दूसरा है विद्यालय। विद्यालय शिक्षक एवं साथियों साथियों का योगदान। अब हम दूसरे कारक को समझेंगे कि विद्यालय जिसमें शिक्षक और साथी होते हैं, उनका बालकों के प्रति क्या योगदान है और किस प्रकार से बालक पर प्रभाव पड़ता है। बालक औपचारिक शिक्षा का प्रारंभ विद्यालय के प्रांगण में होता है, यह हम सब जानते हैं। प्रदेश के साथ कर, प्रवेश के साथ करता है तथा कुछ शिक्षाविदों की विचारधारा है कि समाजीकरण एवं शिक्षा एक दूसरे के पूरक हैं एवं परस्पर संगठित व एकीकृत है, मतलब जुड़े हुए हैं एक दूसरे से, चूँकि दोनों ही क्रियाएँ चयनात्मक सीखने, सिलेक्टिव लर्निंग पर आधारित है। समाजीकरण एक अचेतन व्यक्तिनिष्ठ प्रक्रिया है। व्यक्ति ने अचेतन का मतलब क्या है? क्योंकि वो देख देख के सीखता है, समाज को देखता है, इधर उधर की बातों को समझता है, जिसका प्रारंभ समाज में निहित प्रमुख व प्राथमिक संस्थाओं से होता है। तथा विद्यालय वह वातावरण है जहाँ बालक अन्य बालकों तथा अध्यापकों के साथ रहता है और इस सामाजिक वातावरण में बालकों के विभिन्न बालकों के संपर्क में आता है और उनसे विचारों का आदान प्रदान होता है। आ, सभी परस्पर अंतःक्रिया करते हैं, म्यूचुअल इंटरेक्शन होता है उन सबके बीच में करते हैं तथा अंतःक्रिया के द्वारा बालक कुछ सीखता है और यह सामाजिक सीखना, सोशल लर्निंग बालक के समाजीकरण में सहायक होता है। जिस शिक्षा शास्त्रियों की विचारधारा है कि परिवार ही नहीं वरन विद्यालय भी वह सशक्त माध्यम, सशक्त मतलब एक बहुत बड़ा कारण है, एक बहुत बड़ा माध्यम है जो समाज की संस्कृति की सुरक्षा करता है। समाज की संस्कृति की सुरक्षा करना मीन्स एक खोजी प्राणी बनाना, एक सोचने वाला प्राणी बनाना, एक विवेकपूर्ण प्राणी बनाने का एक साधन है। कौन से कौन सी जगह है वो साधन? विद्यालय है। उसका स्थानांतरण एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को करता है। एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को करने का मतलब पहली पीढ़ी यदि इंटेलिजेंट थी तो दूसरी पीढ़ी उससे इंटेलिजेंट बन सके, इसके लिए उसमें यह ट्रांसफॉर्मेशन लाना चाह लाना एक वह आ, संस्था है जो विद्यालय, जहाँ पे वह पिछली पीढ़ी ने जितना काम छोड़ा था उसको आगे बढ़ाने का काम अगली पीढ़ी का होना चाहिए, ना कि पिछली पीढ़ी को पढ़कर वहीं के वहीं रुक जाना। यह एक बहुत ही गलत है जो नहीं होना चाहिए, जो अभी तक होता चला आ रहा है। शिक्षा का मतलब है कि पिछली पीढ़ी ने जितना काम कर दिया उससे कई गुना बढ़कर अगली पीढ़ी का काम कर काम है। प्रसिद्ध शिक्षा शास्त्री John John Dewey John Dewey ने तो यहाँ तक कहा था कि विद्यालय समाज का लघु रूप है। यदि विद्यालय वास्तव में देखा जाए, वास्तव में यहाँ पे देखा जा, जाए तो प्रतिनिधित्व करना चाहिए किसको? विद्यालय को समाज का प्रतिनिधित्व करना चाहिए। विद्यालय ही बालक को विभिन्न कलाओं में दक्षता देकर इस बात के लिए तैयार करता है कि वह सामाजिक व्यवस्था के विकास में अपना योगदान दे सके। किनको तैयार करता है? बालकों को तैयार करता है। विद्यालय को हम समाज की आवश्यकताओं की पूर्ति करने का एक माध्यम भी कह सकते हैं। क्योंकि विद्यालय के पश्चात बालक को जिस महत्वपूर्ण समस्या का सामना करना होता है वह समाज है, क्योंकि समाज आखिर वह पढ़ लिख के समाज में ही तो जाएगा और समाज से इंटरेक्शन तो उसका होना ही होना है। तो क्यों ना हम पहले से ही ये सारी व्यवस्था विद्यालय में ही कर दें। तो वास्तव में देखा जाए तो विद्यालय वह स्थान है जो बालकों को अनुशासित व व्यवस्थित समाज का सदस्य बनने की ओर उन्मुख करता है। प्रायः यह देखा जाता है कि आसपास के समाज तथा वातावरण की विविध समस्याओं का प्रभाव भी विद्यालय पर पड़ता है। उदाहरण के लिए देखें, जैसे छुआछूत, गरीबी, बेरोजगारी कुछ ऐसे दोष हैं जो समाज में तो विद्यमान है ही, साथ ही स्कूल में भी यह किसी न किसी प्रकार आ, किसी प्रकार स्थान पा लेते। स्थान पाने का कारण यह है क्योंकि वहाँ के टीचर छुआछूत करते हैं, बालकों को घर पे उनके परिवार वाले सिखाते हैं। यदि विद्यालय में बिल्कुल ही सामाजिक रूप से छुआछूत ना हो तो ही टीचर जो होते हैं वह बहुत बड़े रोल प्ले करते हैं। टीचर में यही भावना पलती है, इसीलिए विद्यालय में ये ऐसी समस्याएं और ज़्यादा क्या कर लेती हैं, जड़ पकड़ लेती हैं, ऐसी छुआछूत जैसी गरीबी और बेरोजगारी जैसी चीजें। इसी कारण यदि स्कूल का संचालन वातावरण को ध्यान में रखते हुए संगठित रूप में किया जाएगा तो समाज के यह अवगुण विद्यालय में उग्र रूप धारण नहीं कर सकते। यह तो किताबों में लिखी बातें हैं, लेकिन इसको अमल करने में समाज क्यों नहीं आगे आता, शिक्षक क्यों नहीं आगे आते। आज बहुत अच्छी चीजें हो गई हैं, काफी हद तक सुधार हो गया है, लेकिन फिर भी यह देखने को मिलता है उनकी मानसिक रूप से। प्रमुख शिक्षा शास्त्री जे ओ हर्टर हरट जलर ने कहा है, हरट जलर ने कहा है, जे ओ हरट जलर ने क्या कहा है दोस्तों, यह एक सांस्कृतिक प्रारूप है। यह विशिष्ट तौर पर व्यक्ति की इच्छाओं व समाज की आवश्यकताओं के लिए स्थापित की जाती है। दूसरा क्या बोला उन्होंने, इसके कुछ निश्चित मानक होते हैं तथा समाज की समस्याओं को सुलझाने के प्रमापीकृत तरीके होते हैं। वास्तव में देखा जाए तो विद्यालय बालक को विभिन्न प्रकार के सांस्कृतिक एवं पारिवारिक वातावरण से आए छात्रों को एक दूसरे को समझने तथा परस्पर अंतःक्रिया करने के अवसर प्रदान करता है। इसी कारण जहां विद्यालय एक प्राथमिक कर्तव्य बालक को शिक्षा देना होता है, वहीं उसका गौण कर्तव्य बालक का समाजीकरण करना भी होता है। तो दोस्तों, हमने अभी आपके इस अंक में यह देखा कि विद्यालय किस प्रकार से इफेक्ट करता है और समाज में, यह इन सभी चीजों को हमने जाना। अब हम अगले अंक में हम लेके आएंगे कि विद्यालय के शैक्षिक कर्तव्य कौन-कौन से हैं जिससे बालकों में यह प्रभाव पड़ेगा। तो दोस्तों, यह हमारी द्वारा चलाई जा रही सीरीज आपको कैसी लगी, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। और अंत में आपके अंदर बैठे परमात्मा को प्रणाम करता हूं, मेरा प्रणाम स्वीकार करें। धन्यवाद।